हेलो बच्चों, क्या हाल चाल? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी स्टडी भी बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी। तो आज इस लेक्चर में, इस वीडियो में क्लास ट्वेल्थ का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हम लोग समझेंगे। यहाँ पे याद बिल्कुल नहीं करना है। इस टॉपिक को अगर आप एक बार समझ गए तो याद करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ेगी और ये टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है, जिसका नाम है समविभव पृष्ठ। क्या नाम है? समविभव पृष्ठ। तो नाम से ही समझ में आ गया है, सम का मतलब होता है, सम का मतलब क्या होता है? समान, और विभव का मतलब तो विभव। तो ऐसा पृष्ठ जिसपे विभव समान हो, एक हमारे पास ऐसा पृष्ठ होगा जिसके किसी भी पॉइंट पे विभव समान होगा, उस पृष्ठ को बोलेंगे समविभव पृष्ठ। तो चलिए इसको चित्र के माध्यम से भी समझ लेते हैं। जैसे मान लीजिए कि एक प्लस क्यू आवेश है, आपको बाकायदे फिगर भी बनाना पड़ेगा। एक प्लस क्यू आवेश है और ये बीच में रखा हुआ है, तो इस क्यू के कारण चारों तरफ विद्युत क्षेत्र उत्पन्न करेगा। ये जो आवेश है ये अपने चारों तरफ विद्युत क्षेत्र उत्पन्न करेगा। अब इस क्यू के कारण अगर मान लीजिए कि मैं इस बिंदु पे विभव का मान ज्ञात करूं, चलिए इस क्यू के कारण इस बिंदु पे मैं विभव निकालना चाहता हूं, तो विभव का फार्मूला क्या होता है? एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट क्यू बटे आर, और आर क्या है? ये दूरी, ठीक है, आर क्या है? दूरी है। तो इस बिंदु पे हमको हमको पता चल गया we one कितना आएगा, एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट क्यू बटे आर. ये फार्मूला होता है जो कि फार्मूला हमने लगा दिया। अच्छा एक बात बताइए, इस बिंदु पे आर दूरी पे विभव का मान we to कितना होगा? We to ये कितना होगा? इस क्यू के कारण आर दूरी पे we to भी तो इतना ही होगा। We to भी क्या होगा? एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट क्यू बटे आर. अगर आर नहीं बदल रहा है तो we to भी क्या हो जाएगा? एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट क्यू बटे आर. लिख देता हूं, चलिए, एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट क्यू बटे आर. इसको मैं क्यों समझा रहा हूं आपको अभी पता चल जाएगा। अब यहां से आर दूरी पर एक जगह और मैं we three निकालूंगा। आप बताइए we three कितना होगा? We three कितना होगा कि we three का मान भी तो अगर ये आर है, दूरी आर है, तो इस बिंदु पे जो we three आएगा ये भी एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट क्यू बटे आर आएगा, ठीक है। इसका मतलब क्या मैं कह सकता हूं कि इस पृष्ठ पे किसी भी बिंदु पे अगर जब मैं भी निकाल रहा हूं, विभव जब मैं ज्ञात कर रहा हूं, तो विभव का मान बराबर आ रहा है, क्योंकि हर जगह आर बराबर है। तो इस पृष्ठ पे कहीं भी अगर आप विभव निकालेंगे कहीं भी विभव अगर आप ज्ञात करेंगे, कहीं भी विभव ज्ञात करेंगे तो विभव का मान एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट क्यू बटे आर आएगा। इसका मतलब हर बिंदु पे विभव बराबर आएगा। तो इस पृष्ठ को हम क्या नाम देंगे? इस पृष्ठ को हम नाम देंगे समविभव पृष्ठ। तो समविभव पृष्ठ क्या होता है? किसी विद्युत क्षेत्र में, अब इस क्यू के कारण हर जगह विद्युत क्षेत्र होगा, खींचा गया वह पृष्ठ, ये खींच दिया हम, हमने एक पृष्ठ जिस पर स्थित सभी बिंदुओं पर, मतलब किसी भी बिंदु पर विद्युत विभव समान हो, तो विभव तो समान ही है, तो उसे समविभव पृष्ठ कहते हैं। ठीक है, एक ऐसा पृष्ठ जिसपे, और पृष्ठ होगा कहाँ, आपको ध्यान रखना है कि विद्युत क्षेत्र में एक ऐसा पृष्ठ जिस पर किसी बिंदु पर विभव का मान समान हो, उस पृष्ठ को बच्चों हम बोलेंगे समविभव पृष्ठ। तो समविभव पृष्ठ हमें समझ में आ गया, एक ऐसा पृष्ठ जिसपे विभव का मान बराबर होता है। अच्छा, इसकी कुछ विशेषताएं हैं जो कि बहुत महत्वपूर्ण है, आपको ध्यान रखना पड़ेगा। इस पृष्ठ के, इस पृष्ठ पर लिख लीजिए, ठीक है, इस पृष्ठ पर एक बिंदु तक, एक इस पृष्ठ पर एक बिंदु तक धनावेश को ले जाने में किया गया कार्य। कहने का मतलब ये कहना चाह रहा है कि इस पृष्ठ पे अगर किसी धनावेश को, किसी धनावेश को, धन आवेश को अगर एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक लेकर जाएं, तो हम जानते हैं कि किसी आवेश को अगर एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक लेके जाते हैं तो हमको कुछ कार्य करना पड़ता है, तो कुछ कार्य करना पड़ता है। तो यहाँ पे जब विभव बराबर है, विभव बराबर है तो किया गया कार्य शून्य होता है। अब आप पूछोगे कि क्यों शून्य होता है, क्यों शून्य होता है, तो हम जानते हैं कि जो कार्य का बच्चों फार्मूला होता है V two minus V one होता है, ठीक है, V two minus V one. अगर हमको एक आवेश को एक, एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जा रहे हैं तो कार्य जो हम निकालेंगे वो V two minus V one, मतलब कि अगर यहां से यहां तक अगर हमको ले जा रहे हैं इस आवेश को, तो इसका अगर विभव मान लीजिए वी टू है, इसका विभव मान लीजिए वी वन है, तो हम वी टू से वी वन जब घटाएंगे तो हम, हमको मिलता है कार्य। लेकिन, लेकिन इस पृष्ठ पे आप ध्यान दीजिए कि इस पृष्ठ पे जो विभव होगा तो विभव तो बराबर होगा, यानी वी वन भी बराबर वी टू भी बराबर, तो यानी वी टू माइनस, अब अगर बराबर है तो V two minus V, V two हो जाएगा या V one minus V one हो जाएगा। मतलब ऐसे भी हम कह सकते हैं कि वी टू बराबर वी वन, तो अगर बराबर में से बराबर घटाओगे तो कितना आएगा, जीरो, ठीक है, जीरो। इसलिए कहा गया है कि इस पृष्ठ पर, इस पृष्ठ पर एक बिंदु तक धनावेश को किसी धनावेश को ले जाने में जो किया गया कार्य होगा बच्चों शून्य होगा। तो शून्य कैसे आ रहा है आप ध्यान यहाँ पे देख सकते हैं कि कार्य बराबर क्या होता है, V two minus V one, और we to और we one दोनों बराबर हैं इसलिए कार्य जीरो आ रहा है। समविभव पृष्ठ में, समविभव पृष्ठ में विद्युत क्षेत्र की दिशा सदैव पृष्ठ के अभिलंबवत होती है। ठीक है, क्या कहना चाह रहा है कि समविभव पृष्ठ में, ये जो पृष्ठ है ना, ये जो पृष्ठ है इसमें देखिए इस क्यू के कारण, इस क्यू के कारण विद्युत क्षेत्र होगा, ऐसे विद्युत क्षेत्र निकलेगा, ये विद्युत क्षेत्र निकलेगा। तो आप बताइए कि अगर ये विद्युत क्षेत्र निकल रहा है तो ये जो पृष्ठ है, यहाँ पे ध्यान से देखिए कि ये पृष्ठ है तो इस पृष्ठ से कितने डिग्री का कोण बन रहा है। यहाँ पे देखिए ये विद्युत क्षेत्र है ई, यहाँ भी ये विद्युत क्षेत्र है ई, तो इस पृष्ठ से क्या ये 90 डिग्री नहीं, नहीं बन रहा है, यहाँ भी क्या 90 डिग्री नहीं बन रहा है। ये अगर विद्युत क्षेत्र की दिशा है तो ये भी क्या 90 डिग्री नहीं बन रहा है। मतलब इस क्यू के कारण हर डायरेक्शन में विद्युत क्षेत्र निकलेगा और विद्युत क्षेत्र जो निकलेगा वो इस पृष्ठ से 90 डिग्री का कोण बना रहा है, आप देख सकते हैं यहां से 90 डिग्री, यहां भी 90 डिग्री। इसलिए बोला गया है कि समविभव पृष्ठ में बच्चों, समविभव पृष्ठ में विद्युत क्षेत्र की दिशा, विद्युत क्षेत्र की दिशा सदैव पृष्ठ के अभिलंबवत होती है। अभिलंबवत मतलब 90 डिग्री का कोण, तो सदैव 90 डिग्री का कोण बनता है या अभिलंबवत होती है। विद्युत चालक, ध्यान से देखिए, विद्युत चालक, विद्युत चालक मतलब आप ऐसे समझ सकते हो कि, अ, एल्युमिनियम हो गया, कॉपर हो गया, जिसमें विद्युत धारा प्रवाहित होती है। तो विद्युत चालक का पृष्ठ, अब जितने भी विद्युत चालक होते हैं उनका जो पृष्ठ होता है, उनका जो पृष्ठ होता है वो सदैव समविभव पृष्ठ होता है। ठीक है, उनका पृष्ठ कैसा होता है, सदैव समविभव। देखिए जो भी विद्युत चालक होता है, ठीक है, जो भी विद्युत चालक होता है तो उनका जो पृष्ठ होता है वो सदैव समविभव पृष्ठ होता है। और लास्ट है दो समविभव पृष्ठ एक दूसरे को कभी नहीं काटते हैं। अगर मान लीजिए कि एक समविभव पृष्ठ यहाँ है, दूसरा समविभव पृष्ठ यहाँ पे है, और इन दोनों को पास में मैं लेकर आऊँ तो पास में अगर लेकर आया जाए तो वो एक दूसरे को कभी काटेंगे नहीं। ठीक है, तो ये था समविभव पृष्ठ का टॉपिक। क्या था कि किसी विद्युत क्षेत्र में, भैया विद्युत क्षेत्र में खींचा गया <clears throat> खींचा गया वह पृष्ठ जिस पर विभव का मान बराबर हो समविभव पृष्ठ कहलाता है। और विशेषताएं में क्या होगा कि इस पृष्ठ पर, इस पृष्ठ पर किसी धनावेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य शून्य होगा, प्लस समविभव पृष्ठ में विद्युत क्षेत्र की दिशा समविभव पृष्ठ में विद्युत क्षेत्र की दिशा बच्चों सदैव अभिलंबवत होगी। और विद्युत चालक, चौथा चालक है कि जो भी चालक होंगे विद्युत के, उनका जो पृष्ठ होगा समविभव पृष्ठ होगा, और दो समविभव पृष्ठ एक दूसरे को कभी नहीं काटेंगे। तो ये छोटा सा प्यारा सा टॉपिक था। मिलते हैं किसी नेक्स्ट टॉपिक में इसी प्रकार से, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों तक शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।